So hello dear students, welcome welcome to this class. आज का क्लास में आप सब दोस्तों को स्वागत है। मैं आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हम डिस्कशन करने वाले हैं। आज के क्लास में हम कॉपी वर्क के रिगार्डिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कशन करेंगे, जो कि uh, जैसे आपको मैंने बताया था Telegram Group में कि एज ए डिजाइनर बहुत सारा जो बिगिनर्स होते हैं या तो जो डिजाइनिंग फील्ड में जॉब भी करते हैं, तो कई बार क्या होता है कॉपी वर्क के कुछ कुछ काम ऐसा आते हैं जिसको वो प्रॉपरली कर नहीं पाते हैं, मतलब वो डरते हैं करने के लिए। तो उसी का टॉपिक आज हम करेंगे, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। चीज़ों को अच्छे से देखिएगा, सीखिएगा, पूरा क्लास में उसका अकॉर्डिंग डिस्कशन करेंगे। बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताने की कोशिश करूंगा सो दैट उसके अकॉर्डिंग आपको क्लियरिटी मिले। जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो स्क्रीन में एक ड्रेस दिख रहा है, पूरा एक सलवार सूट का डिजाइन है, जो कि salwar suit designing को पूरा स्कैन करके बनाया गया है। एंड इस टाइप का डिजाइनिंग में क्या होता है, पूरा आ, पूरा स्कैन करके पूरा डिजाइन को लेना पड़ता है, जो कि ऑल ओवर मतलब पूरा एक सलवार सूट का ड्रेस के अकॉर्डिंग, जैसे इसका साइजिंग आप अगर देखेंगे 31 बाई 43 इंच का पूरा स्कैन करना पड़ता है। देन उसके बाद उसको according each and every step को लेके हम बनाते हैं। अब ये डिजाइन जैसे आपको देख के लग रहा है तो बहुत आ, मतलब पूरा फ्लैट आपको स्कैन हो गया, उसके अकॉर्डिंग बनाना पड़ेगा। It's so easy but it's not easy like that, because एक जब पूरा ड्रेस होता है, फर्स्ट जो हमारे पास चैलेंज आते हैं कि उसको प्रॉपरली स्कैन करना। तो इस पूरे सेशन में आपको वही बताऊंगा कैसे आपको स्कैन वगैरह करना होता है, ताकि उसको properly each and every part को अच्छे से आप विजुअलाइज देख पाए, देन उसके अकॉर्डिंग आप डिजाइन को डेवलप कर पाए। सेकंड होता है, इस पूरा डिजाइनिंग में स्कैन करने के बाद कई बार क्या होता है कुछ पोर्शन प्रॉपरली नहीं आता, उसका भी मैं आपको PROCESS बताऊंगा, उस तरह आपको क्लियरिटी मिले, उसके अकॉर्डिंग आप काम कर पाए। थर्ड होता है कुछ इस टाइप का जब भी डिजाइन बनाना होता है सलवार सूट वगैरह का, या तो कोई भी ड्रेस का डिजाइन है, एंड सिर्फ आपका सलवार सूट का नहीं होता है, कई बार हमें साड़ी का, कुर्ती का, लहंगे का, ईच एंड एवरी जो ड्रेस का डिजाइन होता है ना, उसमें भी पूरा डिजाइन को हमें जब सेम कॉपी करना होता है तो उस टाइम हमें पूरा ड्रेस का जो डिजाइन होते हैं उसको हमें स्कैन करके देन उसके बाद उसको बनाना पड़ता है। अब स्कैन करने के बाद उस पर्टिकुलर ड्रेस में कुछ पोर्शन ऐसा होते हैं जो कि हम डिजिटल प्रिंट का डिजाइन बनाते हैं, तो कुछ पोर्शन ऐसा होते हैं जिसमें टेक्सचर्ड इफेक्ट होते हैं, कुछ पोर्शन ऐसा होते हैं जिसमें हमें ऑनलाइन से कुछ इमेजेस डाउनलोड करके वो डिजाइन बनाएगा तो हमें भी उसको लेके बनाना पड़ता है, कुछ पोर्शन ऐसे होते हैं जिसको ड्रॉ करके बनाना पड़ता है या तो ड्राइंग करके बनाया गया है, तो वो सारा कॉम्बिनेशन के बाद ही पूरा डिजाइन को कॉपी करके बनाया जा सकते हैं। इस तरीके से जब खास करके स्कैन कॉपी का डिजाइन है या तो जिसको बोलते हैं हम आ, पूरा ड्रेस का डिजाइनिंग कॉपी करना होता है, तो ये पूरा PROCESS आपको अच्छे से सीखना पड़ेगा सो दैट उसके अकॉर्डिंग आप अंडरस्टैंडिंग कर पाए। एंड ऑब्वियसली इट्स ईजी अगर आप चीजों को अच्छे से समझ जाओ तो, अगर आपको समझ नहीं आए तो आपके लिए थोड़ा थोड़ा कंप्लीट हो सकते हैं। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको इस पर्टिकुलर सेशन को शुरुआत होने से पहले आपको बताना चाहूंगा जो कि हमारा 90 डे चैलेंज का जो कोर्स करिकुलम का पार्ट्स है उनके लिए मैं आपको स्पेशली बता रहा हूँ कि जो हमारा 90 डे चैलेंज के कोर्स में ये चीज मैंने ऑलरेडी क्लियर किया हुआ है। जो हमारा एक्सपर्ट लेवल का क्लासेस है उसमें मैंने इस तरीके का कॉपी प्रिंट डिजाइनिंग का पूरा PROCESS बताया हुआ है। कॉपी प्रिंट में फोटो कॉपी, स्कैन कॉपी का अलग अलग पूरा ट्यूटोरियल्स है। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे टोटल स्कैन कॉपी में 25 ट्यूटोरियल्स है, फोटो कॉपी में 63 ट्यूटोरियल्स है। कॉपी डिजाइनिंग का जो लाइव क्लास है उसका भी, जैसे कि आज का लाइव क्लास यहाँ पे ऐड हो जाएगा। कॉपी से अलग अलग मैं लाइव क्लास बताता हूँ उसके रिगार्डिंग अलग अलग लाइव क्लासेस है। तो 90 चैनल के कोर्स में जैसे आप एनरोल करेंगे तो आपको कॉपी डिजाइनिंग का हर एक पार्ट आपको और भी डिटेल में नॉलेज मिलेगा बिकॉज़ इस पर्टिकुलर लाइव सेशन में मैं आपको हर पार्ट तो डेफिनेटली क्लियर करके नहीं बता पाऊंगा, बट ऑब्वियसली पूरा सम अप देने की कोशिश करूंगा सो दैट इस तरीके का कोई भी डिजाइन आए तो आप कैसे बना पाएंगे, क्या टेक्निक होते हैं, कैसे हम बनाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात गाइस, इस तरीके का डिजाइनिंग में जब हम स्कैन करके पूरा डिजाइन को ड्रेस को बनाते हैं, बहुत सारा हम ट्रिक्स एंड हैक्स को फॉलो करते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो पूरा सेशन को कंटिन्यूअसली देखिएगा बिना स्किप करके। लाइक जब आप लाइव, आप जैसे आप लाइव सेशन में है तो ऑब्वियसली पूरा लाइव क्लास को प्रॉपरली देखिएगा ताकि आप अटेंशन फोकस देके देख पाए। एंड ऑब्वियसली जब रिकॉर्डेड वर्जन देखिएगा तभी बिना स्किप करके देखिएगा ताकि आपको ईच एंड एवरी पार्ट आपको अच्छे समझ में आए। बिकॉज इस तरीके का डिजाइनिंग बनाने के लिए बहुत सारे डिजाइनर जो कि घबरा जाते हैं जब भी डिजाइन देखते हैं, सर ये मतलब ये डिजाइन कैसे बनाएगा, ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, कैसे इसको मैं प्रॉपरली सेट कर पाऊंगा, कलर कॉम्बिनेशन कैसे होगा, काफी माइंड में अलग अलग क्वेश्चंस आते हैं, फिर हम डर जाते हैं। तो यानी ये चीज मेरा भी जब शुरुआत लेवल में था तब तो मेरा भी होता था, पर अभी का जैसे कि काफी इस टाइप का डिजाइन बनाया हुआ तो मुझे पता है कि इस टाइप का डिजाइनिंग को कैसे बनाना होता है, कि क्या-क्या स्टेप लेना होते हैं। तो वही सारा चीज आपको बताऊंगा सो दैट आपका माइंड में ये चीज क्लियरिटी हो कि कैसे करना होता है। एंड साथ-साथ में आपको एक डिजाइनर बनाने के लिए कौन-कौन चीज को वो फोकस करना होता है, कैसा आप स्मार्टली फास्ट तरीके से कर सकते हो, उसका भी ईच एंड एवरी स्टेप आपको समझ में आएगा। तो पूरा प्रॉपरली पूरा सेशन को अच्छे से देखिएगा सो दैट आपको क्लियरिटी मिले। ओके, सो जैसे आपको मैंने बताया हमारा जो लाइव जो हमारा एक्सपर्ट लेवल क्लासेस है 90 डेज चैलेंज का कोर्स करिकुलम है, उसमें मैंने इसके अकॉर्डिंग और भी बहुत सारा ट्यूटोरियल दिया हुआ है, तो वो चीज़ आपको तो और भी हेल्प करेगा ही, बट इनिशियली इस पर्टिकुलर सेशन में इस पर्टिकुलर डिजाइनिंग के अकॉर्डिंग काम शुरुआत करते हैं। तो फर्स्ट स्टेप जो कि हमारा यहाँ पे होता है, जब भी हम एक डिजाइन को बनाते हैं, खास करके एक ड्रेस का डिजाइन होते हैं, इस पूरा ड्रेस को हमें प्रॉपरली स्कैन करना पड़ता है। ईच एंड एवरी पोजीशन को हमें अच्छे से स्कैन करना पड़ता है ताकि एक एक पर्टिकुलर पोजीशन में कौन सा मोटिव है, कैसा मोटिव को रखा गया, किस तरीके से रखा गया, वो हमें समझ में आए। एंड ऑल्सो जो कि इस तरीके का डिजाइनिंग को जब हम स्कैन करते हैं तो स्कैन करने का भी एक टेक्निक होते हैं। टेक्निक इन द सेंस, अब मान लीजिए एक हमारे पास छोटा स्कैनर है जो कि नॉर्मली एप्सन का स्कैनर होता है, वो इतना छोटा सा स्कैनर होते हैं। अब उसको पूरा ड्रेस को स्कैन करने जाएंगे तो स्कैनिंग में काफी कॉम्प्लिकेटेड आते हैं, जो कि ऑलरेडी डिजाइनिंग फील्ड में काम कर रहे हैं तो आपको ये चीज पता होगा कि स्कैनिंग में बहुत कॉम्प्लिकेटेड आते हैं। मतलब ईच एंड एवरी पार्ट को स्कैन करके उसको जोड़ के बनाना इट्स वेरी वेरी टफ। अब उसको हम थोड़ा सा अलग ट्रिकी तरीके से करते हैं, वो भी एक बहुत इंटरेस्टिंग, इसलिए आपको बता रहा बहुत पूरा सेशन को अच्छे देखिएगा, बहुत क्रिएटिव। एक फर्स्ट पॉइंट बता रहा हूँ, स्कैन करने का प्रोसेस। स्कैन करने के लिए क्या होते हैं, जब भी इस तरीके का पूरा डिजाइनिंग को बनाना होता है उसको स्कैन करने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे इस पर्टिकुलर डिजाइन में आपको दिखेगा यहाँ पे जो है ना कुछ कुछ जगह पे आपको स्टिकर लगा हुआ है। इसका मतलब क्या होता है, ये पूरा जो ड्रेस होता है ना उसको हम स्ट्रेट करके फर्श में, जैसे एक देखिए यहाँ पे हमारा जो ऑफिस का फर्श है उस तरीके से रखा हुआ चादर वगैरह, या तो सिंपल जो फर्श में टाइल्स वगैरह होते हैं, कुछ भी हो, वहां पे आपको स्टिकर से इस पूरा ड्रेस को प्रॉपरली चिपका लेना पड़ता है। लाइक जैसे कोई भी एक ड्रेस है, उस ड्रेस को हम अगर फर्श में रख देंगे तो पूरा ड्रेस हमें फ्लैटली दिखेगा। अब उसके ऊपर हम क्या करते हैं, अगर एप्सन का हमारे पास छोटा स्कैनर हो तो उसको हम उल्टा करके उसके ऊपर से स्कैन करते हैं, या तो अगर हमारे पास जो कि बड़ा स्कैनर हो, जैसे कि जम्बू स्कैनर है, जैसे कि हमारा दूसरा जो ऑफिस है उसमें हमें जम्बू स्कैनर भी होता है, एप्सन का जम्बू स्कैनर होता है जिसमें बारह बाय अठारह का मतलब बड़ा बड़ा पोर्शन हम स्कैन कर सकते हैं। उसमें हम क्या करते हैं कि हम स्कैनर को तो उल्टा नहीं कर पाएंगे, उसमें हम क्या करते हैं, एक कार्डबोर्ड या तो एक पीच बोर्ड लेते हैं बड़ा, अब उसमें जितना ड्रेस का प्रॉपर पोर्शन है उसको हम प्रॉपरली स्टिक स्टिक करते हैं, देन उसके बाद उसको स्कैन करते हैं ताकि हमें अच्छे से अच्छा पूरा पोर्शन को स्कैन मिल जाए एंड कम स्कैन में पूरा डिजाइन को हम प्रॉपरली स्कैन करें, बिकॉज पूरा इस तरीके का डिजाइनिंग में scan each and every part को करना पड़ता है। देन उसके बाद ही हम इसको पूरा ड्रेस को जोड़ते हैं। एंड जैसा आपको मैंने बताया गाइस कि ये जो पूरा स्कैनिंग का PROCESS है, कैसे स्कैन करना होता है, किस तरीके से स्कैन को जोड़ना होता है, ईच एंड एवरी स्टेप मैंने हमारा नाइनटी एच का कोर्स करिकुलम उसमें मैंने बताया हुआ है, ताकि आप उसको एज अ डिजाइनर इसे सीख पाए। एंड I know कि ये बिगिनर को या तो जो अर्ली डिजाइनिंग में जॉब कर रहे हैं उनको बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं, तो उसके रिगार्डिंग मैंने कोर्स करिकुलम में बताया हुआ। अगर आप नाइनटी चैनल का पार्ट है तो अच्छे से उसको एक बार फिर से गो थ्रू करेगा, एक्सपर्ट लेवल में आप जाइएगा नाइनटी चैनल में, एंड देन उसके बाद आप वहाँ पे कॉपी वर्क का पूरा कोर्सेस है उसको अच्छे से एक बार देखिएगा। अभी के लिए जस्ट आप इसके ऊपर नेक्स्ट जो PROCESS हो आपको ज़्यादा से स्कैन करके उसको प्रॉपरली जोड़ना पड़ता है। अब जो कि इसको हम उल्टा स्कैन करते हैं तो कई बार क्या होता है उसमें ज़्यादा उतना डिटेलिंग नहीं आता, तो उसके लिए हम दूसरा और एक ऑप्शन क्या करते हैं, हम उसको स्कैनर के रखते हुए, स्कैनर के ऊपर रखते हुए उसको हम थोड़ा सा छोटा छोटा पोर्शन और स्कैन कर लेते हैं जो कि हमारा मेन मेन पार्ट होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जो फ्लोरल पोर्शन होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल जो बॉर्डर पोर्शन होते हैं, जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे दोनों में फर्क है। फर्क इन द सेंस जैसे कि ये हमने फर्श पे चिपका हुआ था, ये फर्श पे चिपका हुआ और उसके ऊपर से एक एक पोर्शन को स्कैन करके एंड देन उसको जोड़ के बनाया गया, तो जो कि ये फर्श से चिपका हुआ थोड़ा सा ब्लरी आ जाता है, बट अल्टीमेटली हमें पूरा ड्रेस का ओवरव्यू मिल जाते हैं। एंड देन उसके बाद हमने क्या किया था, छोटा सा छोटा छोटा पोर्शन है स्कैनिंग करके एक एक पोर्शन को मैं ले लिया था ताकि उसमें से डिटेलिंग मिले। जैसे ये जो नेगेटिव है, इसके अंदर जो फ्लावर्स है, इसके अंदर जो मोटिव्स है, उसका हमें प्रॉपरली नेगेटिव जो हमें दिखे वो प्रॉपरली दिखे, एंड उसके अकॉर्डिंग हम वहां से अगर ट्रेस करके लेना चाहें तो ट्रेस करके ले पाए। एंड ऑल्सो उसमें से हमें अगर कोई टेक्सचर इफेक्ट को लेना है तो वो हम ले पाए, प्रॉपरली कलर का जो बैलेंसिंग लुक है वो हम समझ पाए। इसीलिए हम इसको थोड़ा सा प्रॉपर तरीके से भी स्कैन करते हैं, जैसे नॉर्मली हम स्कैन करते हैं। एक स्कैनिंग देखिए सिंपल चीज क्या होती है, एक स्कैनिंग होती है कि जैसे मान लीजिए ये हमारा फैब्रिक है, तो इस फैब्रिक के ऊपर स्कैनर होते हैं, उसके ऊपर हम फैब्रिक रखते हैं, देन उसके बाद स्कैन करते हैं, तो उसमें क्या होता है डिटेलिंग ज्यादा आते हैं। अब दूसरा एक स्कैनिंग की जैसे आपको मैंने बताया फर्स्ट PROCESS में कि मान लीजिए एक फैब्रिक है जो कि फर्श में रखा हुआ है, अब उसके ऊपर हम स्कैनर इस तरीके से रख के स्कैन करते हैं, तो उसमें क्या होता है स्कैनर को जो कि उल्टा रखा हुआ है एंड स्कैनर में जो एज है उस एज में थोड़ा सा गैप आ जाता है, तो इसलिए क्या होते हैं वो थोड़ा सा प्रॉपर स्कैन नहीं होता, थोड़ा सा ब्लर ब्लर आता है, जो कि इसमें आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। दोनों चीज का आपको कंपेयर आइडिया मिल गया होगा।
कि इसमें आपको काफी आइडिया लग रहा होगा कि इसमें देखिए क्लियरिटी कितना है एंड इसमें उतनी ज्यादा क्लियरिटी नहीं है, है ना। तो उसका रीजन है, बट अल्टीमेटली क्या हमारे लिए ईजी होता है कि हम इसको अगर फर्श में चिपका के स्कैन करें तो हमारे लिए ईजी होता है। तो फर्स्ट स्टेप क्या हुआ, स्कैन करके उसको डिटेलिंग लेना है। दूसरा जो होता है सबसे इंपॉर्टेंट बात, अभी हमारा बनाने का प्रोसेस शुरुआत होते हैं। And I you know I hope so just इस जो आपको मैंने बता रहा हूँ आप अंडरस्टैंडिंग कर पा रहे हैं किस तरीके से पूरा प्रोसेस होते हैं। एंड I know जो आप बिगिनर्स होंगे थोड़ा सा आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, बट एक सिंपल चीज आप समझिएगा कि जब भी पूरा ड्रेस को हमें बनाना होता है तो पूरा ड्रेस को हमें प्रॉपरली स्कैन करके बनाना होता है, तो इसलिए स्कैनिंग का थोड़ा सा प्रोसेस आपको बता रहा था। नेक्स्ट अब आ जाती है उसको बनाने का प्रोसेस क्या होता है। बनाने के लिए क्या करता पड़ता है, हम जब भी कोई भी ड्रेस का डिजाइन बनाते हैं तो उसमें digital print का डिजाइनिंग में खास करके जब भी हम कोई भी नया दुपट्टा है तो सलवार सूट क्रिएट करते हैं तो उस टाइम हम ऑनलाइन से कुछ इमेजेस या तो कोई डिजाइन लेके बनाते हैं या तो हम ड्रॉ करके बनाते हैं, कुछ ऐसा मोटिफ हम कट पेस्ट कर लेते हैं ताकि वो प्रॉपरली इंटरनेट पे मिलता भी नहीं है। तो हम इस तरीके से बहुत सारा कॉम्प्लिकेटेड चीज करके फिर एक डिजाइन को क्रिएशन करते हैं। अब हमारे जैसा कोई ना कोई डिजाइनर ने इसको क्रिएट किया होगा। अब इसको जब हम बनाते हैं तो बनाने के टाइम भी हमें वो चीज ध्यान देना पड़ता है कि कौन सा मोटिफ हमें इंटरनेट से डाउनलोड करके मिल जाएगा, कौन सा मोटिफ हमें डाउनलोड करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है, कौन सा मोटिफ को हमें रीड्रॉ या तो रिक्रिएट करना पड़ेगा ताकि वो पर्टिकुलर मोटिफ को हमें पर्टिकुलर डिजाइन को हम सेम बना पाए। तो ये भी हमें जजमेंट करके अंडरस्टैंडिंग करना पड़ता है, फिर हम बनाना शुरुआत करते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे बताता हूँ, अब देखिए यहाँ पे एक ड्रेस का, अब इसमें देखिए मुझे लगा था कि ये वाला पर्टिकुलर जो पोर्शन है, लाइक ये वाला जो आ, आ, फ्लावर का बंच है वो मुझे मिल जाएगा ऑनलाइन से। तो मैंने काफी देर से इसको प्रॉपरली, जैसे कि नॉर्मली हम सर्च करते हैं इंटरनेट से डाउनलोड करने के टाइम, कि इसका हमने कट किया, कट करके इसको मैंने सर्च करने की कोशिश किया, बट अनफॉर्चुनेटली इसका जो फ्लावर का बंच है वो मुझे मिला नहीं। तो मैंने क्या किया, सिंपली हमने इसको प्रॉपरली स्कैन किया, जैसे कि आपको दिख रहा होगा अच्छे से स्कैन किया हमने। एंड then उसके बाद हमने क्या किया, उसका जो बंचेस मैं आपको दिखाना चाहूंगा, देखिए देखिए उसका बंचेस को मैंने कट करके, ये देखिए टेक्सचर फाइल है, लाइक मतलब जो कि हमारा सलवार सूट था उसी में से हमने कट करके उसी का टेक्सचर फाइल लेके उसके ऊपर से हमने पूरा एक बेल बना लिया। एंड जैसे कि एक आपको दिख रहा है पूरा बेल बना हुआ, देन उसके बाद उसको स्मार्ट ऑब्जेक्ट करके उसको हमने यहाँ पे प्रॉपरली प्लेसमेंट किया हुआ। अब स्मार्ट ऑब्जेक्ट क्यों किया है, क्या जरूरत है, कैसे प्लेसमेंट करना होता है, ईच एंड एवरी स्टेप में बताऊंगा, डू नॉट वरी. बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो कि आपको इस पर्टिकुलर पूरा ड्रेस में बताऊंगा। एंड ट्रस्ट मी गाइस, जो आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, मुझे डिजाइनिंग फील्ड में आने के 6-7 साल बाद मुझे पता चला एंड उसके बाद मैंने इसके ऊपर एक्सपर्टी हासिल किया, बट उसके पहले मुझे कुछ आइडिया नहीं था। बट अगर आप इनिशियल लेवल में हो, बिगिनर्स हो या तो बॉडी डिजाइनिंग फील्ड में काम कर रहे हो, तो आपको ये सारा चीज सीखने को मिलेगा। एंड देन उसके बाद उस चीज को सीख के आप अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं कि एक ड्रेस का डिजाइन बनाने के टाइम कौन कौन चीज के ऊपर फोकस करना होता है एंड कैसे इसको पूरा आप इजीली एंड स्मार्ट तरीके से बना सकते हो। उसका ही मैं आपको ईच एंड एवरी स्टेप बताऊंगा। तो यहाँ पे स्मार्ट ऑब्जेक्ट करके मैंने इसको प्रॉपरली प्लेसमेंट किया हुआ, ठीक है ना।
दूसरा जो कि इसमें और जो बहुत सारा मोटिव्स है, जैसे आपको यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे बहुत सारा टेक्सचर रखा हुआ है। अब टेक्सचर में यहाँ पे आपको दिखेगा कुछ यहाँ पे मोटिव जो कि ये एक हल्का हल्का दिख रहा है। अब जैसे कि कुछ कुछ मोटिव होते हैं, हमें उसको प्रॉपरली अगर नहीं मिले तो क्या करना पड़ता है, उस पर्टिकुलर मोटिव को रीड्रॉ या तो रिक्रिएट करना पड़ता है। जैसे अगर कुछ मोटिव हमें मिल जाए इंटरनेट से फाइंड आउट करने के लिए, जैसे कौन कौन सा मिल सकता है वो भी आपको बताता हूँ, कौन सा नहीं मिलेगा तो मुझे नहीं मिला था, या इस तरीके से कई बार डिजाइन आता है आपको नहीं मिलने का चांसेस होते हैं, वो आपको अंडरस्टैंडिंग करके फटाफट काम, बिकॉज आपको जजमेंट फटाफट लेना पड़ता है ताकि काम आपको फास्ट हो। एंड ये जो पूरा डिजाइन मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं आपको जैसे पहले ही बताया था अभी बता रहा हूँ, पूरा डिजाइन को बनाने के लिए टाइम लगता है। It's not like that time नहीं लगेगा, बट आपको PROCESS को समझना होता है। पूरा डिजाइन को बना के मैंने पूरा कलर मैचिंग सेट करके पूरा ड्रेस को रेडी करने के लिए मुझे पूरा एक दिन लगा था। एक दिन इन द सेंस 8 घंटा, आप समझ सकते हैं, 7 से 8 घंटा मुझे लगा था। तो ऑब्वियसली पूरा उसके ऊपर हमें वर्क करना पड़ता है। अब कंटिन्यूअसली तो 8 घंटा वर्क नहीं करता, थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाते हैं, मतलब समझ लीजिए 5-6 घंटा तो कंटिन्यूअसली वर्क तो होता ही है। पहला हमें सेटअप स्कैन करना, दूसरा सेटअप करना, तीसरा उसको प्रॉपरली प्लेसमेंट करना, एंड कुछ मोटिव को हम इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं वो भी आपको बताऊंगा, इंटरनेट से डाउनलोड करके उसको प्रॉपरली लेना, कट करना, हर एक स्टेप यहाँ पे आ जाते हैं। 6-7 घंटे के अंदर पूरा एक डिजाइन बनता है। तो पूरा एक ड्रेस का डिजाइन है, इसको कॉपी करने के लिए मतलब क्रिएशन में जितना टाइम लगता है उससे काफी ज्यादा टाइम हमें एक पूरा डिजाइन को कॉपी करने के लिए आता है। इसीलिए बहुत सारे डिजाइनर घबरा जाते हैं, बट आप अगर चीजों को समझ के स्टेप बाय स्टेप उसको फॉलो करेंगे बहुत ईजी आपके लिए हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या क्या बताया कि किस तरीके से आपको करना रहेगा। फर्स्ट स्टेप हमने क्या किया, पूरा जो इसका मेन स्ट्रक्चर उसको प्लेसमेंट किया। अब हमारे पास काम क्या रहेगा, हमने इसका अंदर का जो जो मोटिफ हमें इंटरनेट से मिल जाएगा वो हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब जैसे कि हमें यह दिख रहा है, ये जो पूरा ड्रेस का हमें डिजाइन दिख रहा है, ये जो फ्लावर का बंचेस है, मैंने कहीं पे देखा हुआ लग रहा था, तो मैंने सोचा ये शायद मिल जाएगा। एंड यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अलग बंचेस है, यहाँ पे अलग बंचेस है, तो अलग-अलग 3 बंच हमें दिख रहा है फ्लावर्स का। तो फ्लावर्स का बंच हमें देखना, अ, मिलना ढूंढना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ पे देखिए इस पर्टिकुलर स्कैन फैब्रिक के ऊपर हम इसके ऊपर से बना भी नहीं पाएंगे। उसका रीजन क्या है, यहाँ पे स्टोन वर्क किया हुआ है, इस पर्टिकुलर डिजाइन के ऊपर स्टोन वर्क किया हुआ है, तो डेफिनेटली हमें स्टोन वर्क हटा के प्रिंट में देना पड़ेगा। तो अगर हम ईच एंड एवरी स्टोन को हटाने जाएंगे कोलन स्टैम्प टूल से बहुत टाइम लग जाएगा। तो इस तरीके के डिजाइन में हम इसीलिए क्या करते हैं कि इसका मोटिव को हम कट करते हैं, कट करके इसको प्रॉपरली कट करते हैं, कट करके हम इंटरनेट से सर्च करने की कोशिश करते हैं। एंड इसका जो भी मोटिव जैसे कि मुझे सर्च करने मिल गया था तो आपको मिल सकता है, it's not like a hard thing, but हाँ हमें टाइम देना पड़ता है। ऐसा भी नहीं है कि आप मतलब 2 मिनट ढूंढो और उसमें मिल जाए, बिकॉज कई बार क्या होता है बहुत सारा मोटिव को ढूंढने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। मतलब कुछ मोटिव को हमने कट किया, अब कट करने के बाद या तो मोटिव को जैसे प्रिंट होने के बाद क्या होता है उसका थोड़ा कलर कई बार चेंज हो जाते हैं, उसमें अगर सीक्वेंस वगैरह ऐड हो जाता है उसका लुक थोड़ा सा अलग बदल जाते हैं। तो इंटरनेट से ढूंढने के टाइम भी हमें वो चीज़ ध्यान रखना पड़ता है। कई बार हम थोड़ा सा कलर चेंज करके फाइंड आउट करते हैं, यानी ये सब भी PROCESS है गाइस। कॉपी वर्क करने का, जो कि आपको मैंने बताया कि हमारे जो कोर्स के उसमें मैंने बहुत डिटेलिंग में बताया हुआ है कि जब भी कोई भी मोटिव फाइंड आउट करना होता है, किस तरीके से फाइंड आउट करना होता है ताकि उसको मोटिव मिल जाए। तो सारा ट्रिक मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है हमारा कोर्स करिकुलम में, बट आपको जस्ट मैं यहाँ पे ओवरव्यू दे रहा हूँ। तो पहले हमें मोटिव को फाइंड आउट करना पड़ता है। अब मोटिव को फाइंड आउट करने के बाद हम उसको हमें फिर से प्लेसमेंट करते हैं एंड जैसे उसमें कलर दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग हमें फिर से कलर को सेट करना पड़ता है। तो ये दो तीन स्टेप हमें पहले इजीली ले लेना पड़ता है, उसके बाद हमारा दूसरा काम शुरुआत होता है। ओके, तो यहाँ पे क्या किया हमने, फर्स्ट आपको मैंने बताया कि मोटिव को कट किया, देन इसके अकॉर्डिंग सर्च किया। अब यहाँ पे दो तीन अलग-अलग फ्लावर का बंच दिख रहा है, तो जो फ्लावर का बंच आपको थोड़ा सा प्रॉपर या एंड, एंड लगेगा कि उसमें हर एक पोर्शन दिख रहा है, वही फ्लावर का बंच आप कट करेंगे। जैसे इसमें आपको दिखेगा मैंने यहाँ पे पहले ये वाला बंच को कट किया था, ये वाला ऑब्वियसली अब देखिए एक पूरा डिजाइन को बनाने के लिए मैं जैसे कॉपी और करने के लिए क्यों टाइम लगता है, क्योंकि पहले हमें इसको कट करना पड़ता है, कट करके उसका प्रॉपरली फ्लावर का फाइंड आउट करना पड़ता है, देन उसके बाद उस फ्लावर को मैंने यहाँ पे प्लेसमेंट करना पड़ता है। तो मतलब काफी ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग इसलिए हो जाते हैं। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें कॉपी वर्क में थोड़ा सा ज्यादा टाइम इसलिए हमें देना पड़ता है क्योंकि हमें ईच एंड एवरी पोर्शन को फिर से रीड्रॉ या तो रिक्रिएट करना पड़ता है एज इट इज जैसे डिजाइन में दिखता है, तो इसीलिए हमें थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगता है। तो पहले हमने अलग-अलग फ्लावर कट करेंगे, यानी जो फ्लावर देखिए मोटे-मोटी कॉमन लग रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा सर्च किया। तो देखिए ये जो फ्लावर का बंच है वो भी मुझे इजीली मिल गया था, और ये फ्लावर का बंच मुझे 10 से 15 मिनट 20 मिनट सर्च करना पड़ा था। ये फ्लावर बंच भी मुझे 20-25 मिनट सर्च करना पड़ा था। उसका रीजन है, रीजन क्या है, क्योंकि इस फ्लावर का बंच में जो डिजाइनर ने यूज किया था उसमें थोड़ा सा इन्होंने कलर चेंज कर लिया था, फर्स्ट थिंग। दूसरा इसमें सीक्वेंस की वजह से उसको कैच नहीं कर पाता गूगल या तो यांडेक्स, बट हाँ अगर हम सीक्वेंस को थोड़ा सा हटा के या तो थोड़ा सा हम कलर चेंज करके थोड़ा सा ह्यू सैचुरेशन से कलर अगर बदल के, लाइक कई बार लेमन, कई बार गोल्ड, कई बार रेड करके हम अगर उसको फिर से सर्च करते हैं तो हमें उसका फ्लावर का बंच मिल जाते हैं। अगर नहीं मिले दूसरा ऑप्शंस होते हैं, बट हमें इस टाइम मिल गया था ना, ऐसा मिल भी जाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. अगर नहीं मिले तो क्या करना है वो भी आपको बताऊंगा, डोंट वरी, ठीक है ना। तो क्या पहले हमने फ्लावर का बंच फाइंड आउट किया, उसके बाद हमें इसके अकॉर्डिंग पैच करना होता है, फिर उसके बाद नेक्स्ट जो PROCESS है वो होता है कलर को मैच करना। वो एक नेक्स्ट लेवल का चीज है, वो हम शायद इसमें डिस्कशन कर पाए कि नहीं कर पाए, बट आपको बता दूंगा जरूर। तो वो चीज करना पड़ता है। तो फर्स्ट हमारा क्या होगा, जो मेन मेन मोटिव है उसको हमें सर्च करना। अब जैसे कि आपको मैंने बताया कुछ मोटिव हमें सेम अगर नहीं भी मिले तो हम क्या कर सकते हैं, उसी पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को प्रॉपरली स्कैन कर लेते हैं। स्कैन करने के बाद जो पोर्शन हमें समझ में आए वो पोर्शन, जैसे कि देखिए स्कैन क्या फाइल है तो स्कैन में मोटा मोटी डिटेलिंग तो दिखता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम फ्लावर का बंच को कट कर लेते हैं। जैसे इसमें मैंने कट किया हुआ था, यहाँ पे पूरा फ्लावर का बंच कट करके मैंने उसके हिसाब से सेम सेम बना लिया था, ठीक है ना। तो ये PROCESS भी हमारा चालू रहते हैं। तो हमने यहाँ पे दो PROCESS फॉलो किया था। एक तो PROCESS ऐसा था कि हमें इंटरनेट से डाउनलोड करके बनाना, दूसरा PROCESS ऐसा हुआ कि मैंने क्या किया कि इसी पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट से स्कैन करके जो मोटिव हमें नहीं मिल रहा था उस मोटिव को थोड़ा सा शार्पन किया, थोड़ा सा प्रिंटेबल बनाया। अब ऑब्वियसली प्रिंटेबल बनाने के लिए हमें PROCESS को फॉलो करना पड़ता है। जैसे इसका अगर स्मार्ट आप देखेंगे कि इसमें देखिए बहुत सारा मैंने डिटेलिंग लाया, लाइक इसमें जो फैब्रिक टेक्सचर है उस फैब्रिक टेक्सचर को हमने हटाया, थोड़ा शार्पन ऐड किया, थोड़ा सा उसमें ब्राइटनेस दिया ताकि उसका रिजल्ट आए। देखिए स्कैन करने के बाद कुछ ऐसा दिखता है। आ, उसके बाद थोड़ा सा हमने ब्राइटनेस दिया ताकि उसका सेम सेम रिजल्ट आए। तो सब चीज करने के बाद हमारे पास आते हैं। अब ये जो स्मार्ट ऑब्जेक्ट है उसका स्मार्ट ऑब्जेक्ट करने का रीजन क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। कई बार क्या होता है इस पर्टिकुलर पूरा डिजाइनिंग में जब हम स्मार्ट ऑब्जेक्ट करते हैं ना उसका रीजन होता है। मैं आपको दिखाऊंगा स्मार्ट ऑब्जेक्ट का क्या क्या यूजेस है। एक आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में देखिए बहुत सारा फ्लावर का एक ही बंच मैंने बनाया, बहुत सारा फ्लावर का बंच लंबा लाइन रखा हुआ है। अब उस लंबा लाइन में क्या होता है, अगर हमें मान लीजिए इस पर्टिकुलर फ्लावर का बंच का कलर हमें चेंज करना पड़ा, या तो हमें स्कैन करने के बाद लाइक उसको में थोड़ा सा दिख रहा है कि लाइट हो गया, थोड़ा सा डार्क हो गया, तो पूरा हमें ईच एंड एवरी पोर्शन में जा जाके अलग से करना पड़ता है। बट मैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट इसलिए यूज करता हूँ ताकि एक बार एक बार अगर हम इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में जाके, अब मान लीजिए इस फ्लावर में जाके मुझे थोड़ा सा इसको डार्क करना हो, जस्ट आपको दिखाता हूँ, देखिए चीजों को अच्छे से ऑब्जर्व करिएगा। थोड़ा सा मैंने डार्क किया, सिर्फ फ्लावर का बंच, एक ही फ्लावर का बंच मैंने डार्क किया। अब इसको मैंने यहाँ पे ऑन रखता हूँ, ठीक है ना। आ, ये हमारा एक स्टूडेंट ने बनाया हुआ था, उसका पूरा फाइल मॉकअप के साथ शेयर किया था, मैं वो भी नेक्स्ट टाइम लाइव क्लास में बताऊंगा, डोंट वरी। सो जैसे इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे जो फ्लावर का बंचेस है उसमें वो चेंजेस एक हो जाएगा। कैसे होगा दिखाता हूँ, देखिए थोड़ा सा डार्क किया मैंने, इसको क्लोज किया एंड सेव किया, तो देखिए दूसरे जो हमारा स्मार्ट ऑब्जेक्ट है उसमें वो चेंजेस हो जाएगा ऑटोमेटिकली। वन सेकेंड, हाँ दूसरा उसमें भी देखिए ऑटोमेटिकली सब में चेंज हुआ। इसके बाद इसको भी अगर हम क्लोज करेंगे तो देखिए उसमें भी सब में चेंज हो जाएगा। सॉरी, सब में देखिए उसका पूरा जो फ्लावर का बंचेस है उसमें सब में वो चेंज हो जाएगा। लाइक फिर से एक बार करके दिखा देता हूँ। एंड इसलिए मैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट यूज करता हूँ ताकि हमारे लिए वो ईजी पड़ता है। Close close. Could not update the smart object file because the search, अच्छा सॉरी, uh, कई बार डिस्क फुल हो जाने की वजह से वो नहीं होता है। लाइक इसमें uh, थोड़ा सा मेरा लाइव क्लासेस भी चल रहा है एंड साथ साथ Photoshop का भी डिस्क फुल हो जा रहा है, जो कि फाइल साइज बहुत ज़्यादा बड़ा है। uh, ये वाला होम पीसी में मुझे थोड़ा सा टाइम ज़्यादा है, इसलिए वो स्मार्ट ऑब्जेक्ट किया जाता है। But don't worry, smart object में क्या होता है, एक पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में अगर हम चेंज करते हैं तो पूरा स्मार्ट ऑब्जेक्ट का जितना भी डॉक्यूमेंट है सब में चेंज होता है, इसीलिए हम इस पर्टिकुलर काम को करते हैं। बहुत ईजी भी पड़ता है क्योंकि उसमें छोटा छोटा बारीक पोर्शन, कुछ पोर्शन को लाइट करना, कुछ पोर्शन को डार्क करना जरूरत पड़ता है, तो हम ये वो काम करते हैं। अब दूसरा जो आ जाता है इसका टेक्सचर्ड पार्ट। टेक्सचर्ड पार्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट होता है। टेक्सचर्ड पार्ट को कैसे लेना होता है, उसमें जैसे जैसा दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग हम टेक्सचर को बनाए थे। कैसे बनाए थे, सिंपल चीज है। फर्स्ट हमने जो इसका मेन मोटिव है, जैसे यहाँ पे जो भी मेन मोटिव हमें दिख रहा है, जैसे कि ये वाला मेन एक मोटिव दिख रहा है टेक्सचर पार्ट, तो उस टेक्सचर पार्ट को हमने क्या किया था, यहाँ पे यहाँ पे देखिए आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने टेक्सचर पार्ट को एक सिंपल जैसे पैटर्न दिख रहा था उस पैटर्न को मैंने पैटर्न बना लिया। अब पैटर्न बनाने के बाद हमने क्या किया, उस पैटर्न को कहीं कहीं पे जहां जहां पे जरूरत है उसके अकॉर्डिंग मैंने मास्किंग किया हुआ है। देखिए आपको दिखेगा जहां जहां पे जरूरत है, जैसे इसमें दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग मैंने मास्किंग कर दिया ताकि सिर्फ उतना पोर्शन में वो दिखे। नेक्स्ट जो कि पैटर्न और एक था हमारे पास, यहाँ पे एक लीव्स का पैटर्न था। अब ये जो लीव्स का पैटर्न था वो हमें इंटरनेट से मिल गया था, जो कि ये वाला पर्टिकुलर लीव्स का पैटर्न, इसको भी मुझे थोड़ा सा 10-15 मिनट सर्च करना पड़ा था क्योंकि मुझे लग रहा था कॉमन है, इसलिए इस पर्टिकुलर मैंने लीव्स को कट किया एंड यांडेक्स में जाके मैंने सर्च किया, गूगल में जाके सर्च किया, तो ये लीव्स का एक पूरा पैटर्न मुझे मिल गया था। तो उसी पैटर्न को हमने यहाँ पे प्रॉपरली रखा। देखिए यहाँ पे पूरा पैटर्न बना हुआ है, चीजों को समझिएगा ताकि आपको अच्छे समझ में आए। तो पूरा एक पैटर्न था, अब उस पैटर्न को हमने क्या किया था, पैटर्न मैंने पैटर्न था नहीं, मतलब पूरा पैटर्न जैसे बनाया हुआ है। एंड then उसके बाद उस पर्टिकुलर पैटर्न को हमने क्या किया, मास्किंग करके जहां जहां पे जरूरत है उसके अकॉर्डिंग वहां वहां पे हमने रख दिया ताकि ये पूरा टेक्सचर्ड क्रिएट हो। एंड then उसके बाद हमने यहाँ पे ऑब्वियसली सॉलिड कलर रखा हुआ है एंड इसके ऊपर जो कि इस मास्किंग क्या हुआ है, तो मास्किंग में देखिए यहाँ पे सॉफ्ट लाइट ब्लेंडिंग मोड दिया हुआ है ताकि ये थोड़ा सा लुक उसके जैसा लगे। तो हमारा दो काम देखिए हो गए, एक तो छोटा मोटिव, दूसरा टेक्सचर्ड इफेक्ट, तीसरा जो कि आपको यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, जो कि यहाँ पे फ्लावर का पार्ट, जो कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। फ्लावर का पार्ट में आपको मैंने बताया, ये फ्लावर मुझे इंटरनेट से डाउनलोड करने से मिल गया था, इसको भी मैंने स्मार्ट ऑब्जेक्ट रखा हुआ था, उसका भी रीजन है बिकॉज स्मार्ट ऑब्जेक्ट में क्या होता है, हम एक में चेंज करें तो सब में चेंज हो जाते हैं। कई बार हमें क्या करना पड़ता है, कुछ पोर्शन को हमें लाइट करना पड़ता है, जैसे इसमें देखिए आउटलाइन को मैंने कम किया था, किसी पोर्शन में हमें थोड़ा सा डार्क करना पड़ता है, तो इसलिए मैंने स्मार्ट ऑब्जेक्ट करके रखता हूँ एंड जो कि मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होते हैं। अब स्मार्ट ऑब्जेक्ट करने का फायदा ये होता है कि मुझे एक बंच, इसी बंच को मैंने हर जगह पर रखा हुआ है, इसी को छोटा बड़ा छोटा बड़ा करके, ताकि ये बंच में मैं चेंज करूँ तो इसमें भी चेंज हो जाए, हर एक जगह पे चेंज हो जाए, ठीक है ना। तो इसके लिए मैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट करके रखता हूँ। तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट करके इसमें सारा जगह पे मैंने फ्लावर का बंच को जैसे उसमें दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग प्लेसमेंट किया। दूसरा काम क्या हुआ कि इसमें जैसे टेक्सचर दिख रहा था, जैसे ये फ्लावर का बंचेस का टेक्सचर था, उस फ्लावर का बंचेस का टेक्सचर के ऊपर भी मैंने टेक्सचर यहाँ पे जैसे जैसे दिख रहा था उसके अकॉर्डिंग मैंने प्लेसमेंट किया, ठीक है ना। एंड देन उसके बाद हमारे पास काम क्या होता है कि उस पूरा डिजाइन का एक प्रॉपर कलर कॉम्बिनेशन सेट करना। कलर कॉम्बिनेशन मतलब जैसे इस डिजाइन में दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग हमें कलर को सेट करना, एंड ऑल्सो उसको हमें एक बार सैम्पलिंग करके देखना पड़ता है कि फैब्रिक में जब हम डिजाइन को प्रिंट करते हैं तो उसमें कलर कॉम्बिनेशन कैसा बैठ रहा है। बिकॉज कई बार ऐसा होता है कि जो हमें डिजाइन दिखता है ऑनलाइन से हम डाउनलोड करते हैं, उसको हम Photoshop में ले जाके अगर हम एज इट इज प्रिंट दें उसमें सेम रिजल्ट नहीं आता, बिकॉज हम उसको कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं। अब कॉपी में हो सकता है जो डिजाइनर ने बनाया हो उसने डार्क करके प्रिंट दिया हो, हो सकता है उसने ब्राइट करके प्रिंट दिया हो, कलर को चेंज करके प्रिंट दिया हो, ह्यू सैचुरेशन करके प्रिंट दिया हो, तो हमें भी वो सारा, सारा चीजें करना पड़ता है। जो जो प्रोसेस हमारा होता है, जो जो जैसे हमें दिख रहा है, जैसे समझ में आ रहा है, फिर उसके बाद हमें सैम्पलिंग देना पड़ता है, फिर उसके बाद जो हमें रिजल्ट आए फिर उसमें हमें थोड़ा सा एडिट करके फाइनलाइज करना पड़ता है। ये पूरा प्रोसेस होता है।
तो आपको मैंने दो तीन स्टेप बताया। फर्स्ट हमें स्कैन करना होता है, दूसरा हमें उस पर्टिकुलर डिजाइनिंग में जैसा टेक्सचर इफेक्ट है उसके अकॉर्डिंग हमें टेक्सचर को डाउनलोड करके प्लेसमेंट करना होता है, तीसरा हमें कुछ मोटिव को इंटरनेट से डाउनलोड करके उसके अकॉर्डिंग प्लेसमेंट करके पैचअप करना होता है। तो इसमें ऑब्वियसली आपको टाइम लगेगा, चीजों को समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा एंड उसको प्रैक्टिस करते करते आप उसमें परफेक्शन आएगा। ऑब्वियसली ट्यूटोरियल देखने से आपको सिर्फ बेनिफिट नहीं होगा, उसको आपको अंडरस्टैंडिंग करने के बाद प्रैक्टिस करना पड़ेगा। एंड मे बी जो जो स्टूडेंट्स आप ऑलरेडी डिजाइनिंग फील्ड में काम करते हो ये चीज आपको पता होगा, तो आप ये चीज अच्छे से और रिलेट कर पाओगे। एंड डेफिनेटली आपको मैंने स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता रहा हूँ ताकि आप जब जिस तरीके का डिजाइन बनाओ तो आप वो सारा चीज स्टेप को फॉलो करके इजीली चीजों को कर पाओ और माइंड में पूरा क्लियरिटी हो कौन कौन से स्टेप को नेक्स्ट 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 फॉलो करना है, ठीक है ना। तो पहले टेक्सचर, दूसरे उसके बाद फ्लावर मोटिव। अब जो कि और एक इंपॉर्टेंट पार्ट आता है, देखिए कई बार कुछ डिजाइन ऐसे होते हैं, कुछ पोर्शन हमें इंटरनेट से भी नहीं मिलता एंड उसको हम ड्रॉ करके भी नहीं बना पाएंगे, तो ड्रॉ करने जाएंगे तो बहुत ज्यादा टाइम टाइम लगेगा। वो क्या होते हैं, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे इसका जो बॉर्डर पार्ट, अब एक्चुअली ये जो डिजाइन का जो बॉर्डर पार्ट है, ये बॉर्डर पार्ट क्या होते हैं कि इस बॉर्डर पार्ट को मे बी उसने रग्स का कोई मोटिव लेके उसमें से कुछ पोर्शन से कट करके यहाँ पे यूज किया होगा। हम अगर इस पोर्शन को कट करके सर्च करेंगे वो हमें नहीं मिलता है। एंड इवन मैं भी सर्च किया था, दस पंद्रह मिनट सर्च करने के बाद मुझे लग गया कि ये मिलने वाला नहीं है, बिकॉज उसका छोटा सा कोई पोर्शन को कट करके उसने यूज किया है, अब वो सेम पोर्शन मिलने वाला नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आ जाते हैं, जो फाइल को हमने स्कैन किया, जैसे इस पर्टिकुलर पोर्शन को हमने किया था फ्लावर का पोर्शन को, क्या हमने स्कैन फाइल के ऊपर से उस पर्टिकुलर पूरा डिजाइन को बना लिया था। सेम तरीके से ये जो बॉर्डर पार्ट है उस बॉर्डर पार्ट को भी हम स्कैन करके उस पूरा पोर्शन को मैंने ले लिया था, जैसे आपको आपको दिखेगा, मैंने आपको देखिए बना के रखा हुआ है बॉर्डर पार्ट। देखिए ये जो बॉर्डर पार्ट है आपको यहाँ पे दिखेगा, ये पूरा बॉर्डर पार्ट को मैंने इस तरीके से रेडी किया हुआ है। लेट मी शेयर, ये बॉर्डर पार्ट मैंने जो हमारा डिजाइन को हमने स्कैन किया था, एक हमने स्कैन किया था नीचे रख के, दूसरा हमने स्कैन किया था स्कैनर के ऊपर रख के प्रॉपरली स्कैन किया था ताकि उसका डिटेलिंग अच्छे से दिखे। तो उस पर्टिकुलर स्कैन को पोर्शन को लेके कट किया, देन उसका जो भी बॉर्डर था हमने आ, दिख रहा था फैब्रिक में, उसी को प्रॉपरली कट किया। ऑब्वियसली इसको कट करने के लिए हमें टाइम लगता है, बिकॉज स्कैन करने के बाद कुछ इस तरीके का दिखता है। देखिए स्कैन फाइल है, ऑब्वियसली इसका रिपीट हमें अगर कट भी करना हो तो ईच एंड एवरी पोर्शन हमें पेन टूल से कट करना पड़ता है। It's not like easy thing, है ना। तो ऑब्वियसली इसका जो सीक्वेंस है उसको हमें हटाना पड़ता है, तभी उसके ऊपर हम वर्क कर पाएंगे। तो पोर्शन हमें दिख रहा था उसके अकॉर्डिंग हमने प्रॉपरली सीक्वेंस को हटाया, बैकग्राउंड से कट किया, देन उसके बाद उसको मोटिव को यूज किया। ये वाला मोटिव भी हमें इंटरनेट से डाउनलोड में मिल गया था, उसको हमने डाउनलोड करके यूज किया था। तो जो पोर्शन हमें डाउनलोड में नहीं मिलेगा उस पोर्शन को हम स्कैनिंग फाइल से ही लेके प्रॉपरली उसको कट करके देन उसके ऊपर से हम बनाने का कोशिश करते हैं।
ठीक है, तो इस तरीके से पूरा डिजाइनें बनते हैं एंड डिजाइन बनने के बाद जो जो पोर्शन हमारे लिए इजी हो वो हम पहले रेडी करते हैं। दूसरी बात, जो जो पोर्शन हमारे लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो वो हम थोड़ा सा लास्ट लास्ट में एडिट करते हैं। तो इसमें देखिए दो जो सबसे इजी लग रहा था मेरे लिए, जो कि मेन मेन फ्लावर पार्ट था, उसको मैंने फ्लावर पार्ट को कटिंग किया, प्लेसमेंट किया, कलर को एज इट इज जैसे उसमें दिख रहा था उसके अकॉर्डिंग चेंजेस किया। एंड देन नेक्स्ट पार्ट में जो कि टेक्सचर वाला पार्ट था, टेक्सचर वाला पार्ट में मैं जैसा आपको मैंने बताया कि स्कैनिंग फैब्रिक से जो पोर्शन हमारे लिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट था उस पोर्शन को मैंने कट किया, ऑल ओवर पैटर्न बनाया, एंड जैसे जैसे दिख रहा था उसके अकॉर्डिंग मैंने टेक्सचर प्लेसमेंट किया एंड देन ये पूरा डिजाइन रेडी हुआ। एंड इसमें देखिए यहाँ पे कुछ मैंने ऊपर जो कि इस पर्टिकुलर ड्रेस में आपको दिखेगा, यहाँ पे कुछ ऊपर टेक्सचर दिख रहा है, तो उसमें भी मैंने क्या किया था, जो स्कैनिंग फाइल है उसी स्कैनिंग फाइल का कुछ पोर्शन को मैंने कट किया, देन एक मैनुअली टेक्सचर बनाया, देन उसके बाद उस पर्टिकुलर टेक्सचर को मैंने यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है। एंड जो कि टेक्सचर है एज इट इज सेम नहीं हो तो भी उतना लुक खराब नहीं दिखता। तो उसके बाद ये पूरा डिजाइन बन गया। अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको 20 से 25 मिनट के अंदर तो लाइक पूरा ड्रेस को मैंने कैसे बनाया था वो आपको बता दिया, but it's not like easy thing कि इसको बनाने के लिए 5-6 घंटा लग जाता है, बिकॉज उसमें बहुत सारा प्रोसेस आता है। First process scanning, second process का प्लेसमेंट को अंडरस्टैंडिंग करना, थर्ड प्रोसेस होते हैं जो भी मोटिव है उसको कट करके सेम फाइंड आउट करने की कोशिश करना, फिर कटिंग जो भी मोटिव हमें मिले इंटरनेट से डाउनलोड करने के बाद उसको कट करके फिर से उसको प्लेसमेंट करना। फोर्थ जो कि होता है कई बार कुछ मोटिव नहीं मिलता, स्कैन क्या हो फैब्रिक के ऊपर से कट करके उसके ऊपर से प्लेसमेंट करना, साथ साथ में उसका ईच एंड एवरी पार्ट को कट करके उसके अकॉर्डिंग बैठाना। जब भी फिफ्थ फिफ्थ जो नेक्स्ट उसके बाद जो स्टेप आया थे वो होते कलर को मैच करना। That's is a very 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 important part guys, because सिर्फ आपको प्लेसमेंट्स करना या तो पोजीशनिंग करना ही इंपॉर्टेंट नहीं होता, उसके बाद आता है कलर को मैच करना। आप कलर मैचिंग में भी और एक पार्ट आ जाते हैं तो उसके लिए भी थोड़ा सा आपको चीजों को समझना पड़ेगा। एंड uh, जो हमें ड्रेस में दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग जहाँ पे जैसे कि इस पर्टिकुलर फ्लावर में आपको दिखेगा कुछ पोर्शन को हमने यहाँ पे डार्क किया हुआ, जैसे आपको यहाँ पे दिखा जो ओरिजिनल है कुछ तरीके का दिख रहा था, बट हमने देखा ड्रेस में थोड़ा सा डार्क एंड डस्टी टाइप का दिख रहा था, तो इसलिए हमें उसको थोड़ा सा डार्क करना पड़ा, डस्टी करना पड़ा। जो भी इसका फ्लावर का कलर था जैसे आपको यहाँ पे दिखेगा कलर थोड़ा सा अलग था, उसको हमने कलर को चेंज करना पड़ा ताकि वो ड्रेस के ऊपर सेम सेम दिखे। अब ऑब्वियसली इसके लिए हमें फर्स्ट टाइम जो हम बनाते उसमें उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता, तो उसको हमें एक बार सैम्पलिंग करना पड़ता है। सैम्पलिंग इन द सेंस जो भी ड्रेस का डिजाइन बनाया जितना हमें समझ में एक बार में रेडी किया, फिर फैब्रिक ऊपर सैम्पलिंग किया ताकि हमें आइडिया हो कि हमें इसमें कहाँ पे कौन सा पोर्शन एडिट करना है, कि फ्लावर में कितना डार्कनेस लाना है, बैकग्राउंड टेक्सचर में कहाँ पे और ऐड करना है, टेक्सचर को लाइट करना है, टेक्सचर को डल करना है। तो ये सारा चीज करने के बाद ही पूरा डिजाइन रेडी होता है गाइस। तो पूरा ड्रेस को रेडी करने के लिए आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा एंड उसको प्रॉपरली स्टेप बाय स्टेप उसको फॉलो करेंगे तो आपका इजीली डिजाइनर बन जाएगा। एंड फर्स्ट थिंग गाइस, जब भी इस तरीके का डिजाइनर बनाने का आए तो आपको मन में घबराहट नहीं लाना है, पॉजिटिवली उस पर्टिकुलर चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना है कि नहीं मैं ये कर सकता हूँ। That is the very very important point.
बिकॉज आप अगर कभी भी कोई सिर्फ ये वाला ड्रेस नहीं, ये आपको मैंने जस्ट एक एग्जांपल बताया, ऐसे बहुत सारा ड्रेस आते हैं, कुछ कुछ ड्रेस होते हैं जिनको हमें पूरा ड्रॉ करके बनाना पड़ता है। मतलब पूरा, मैं आपको नेक्स्ट कहीं भी होता मौका आपको बता, रिसेंटली एक salwar suit का ही बनाया, उसको पूरा ड्रॉ करके बनाना पड़ा हमें। अब उसको ड्रॉ करने के लिए हमने दो डिजाइनर ने ड्रॉ किया, दो डिजाइनर ने समझ लीजिए ऑलमोस्ट पाँच छः घंटा काम किया, तो छः छः बारह घंटे का काम हो तो हिसाब से एक पूरा ड्रेस का डिजाइन रेडी हुआ। तो इसमें भी कई बार टाइम लगता है, दैट्स ओके, बट हमें जो जो PROCESS फॉलो करना पड़ता है हमें PROCESS लेना पड़ता है। तो हमें जब भी ड्रेस का डिजाइन आया तो कोई भी साड़ी का, दुपट्टे, कुर्ती का इस तरीके से स्कैन करने के लिए एज अ डिजाइन हमें ये करना पड़ता है। जब हम कोई भी कहीं जॉब करते हैं तो करना पड़ता है। I don't know आपको ये चैलेंजेस फेस करना होता है, अगर आपको भी ये सेम प्रॉब्लम फेस करना होता है, आई होप सो आप ये चीज़ रिलेट कर पाओगे। नीचे चैट सेक्शन में आप जरूर एक बार मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, सो दैट मैं भी समझ पाऊँ। एंड इस पर्टिकुलर सेशन से आपको क्या बेनिफिट हुआ वो भी मुझे जरूर बताइएगा, सो दैट मुझे आइडिया मिले आप लोगों को कहाँ पे और कुछ ट्रेनिंग देना है और कुछ आइडिया हेल्प, हेल्प कर पाऊँ मैं। बिकॉज अल्टीमेटली मेरा उद्देश्य है आप लोगों को प्रॉपरली आइडिया देना। एंड जो भी हमारे कोर्स करिकुलम के साथ जुड़े हुए आपको पता ही है कि नाइन्टी चैनल में खास करके because pathway become successful learning course curriculum में uh, हमने कोर्स uh, जो कि बेसिक लेवल तो सिखाया हुआ है, बट ड्रेस डिजाइनिंग के रिगार्डिंग उतने डिटेलिंग ट्यूटोरियल नहीं है, बिकॉज एक, एक ही कोर्स में सारा चीज हम एक्सप्लोर नहीं करते, फिर स्टूडेंट कंफ्यूज हो सकते हैं। इसलिए हमने नाइन्टी चैनल में जो हमारा मेन कोर्सेज है उसमें मैंने ये सारा चीज डिटेलिंग दिया हुआ, उसको आप अच्छे से देखिएगा तो और भी बहुत सारा स्टेप आपको समझ में आएगा। बट इनिशियली जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हमें कॉन्फिडेंटली फेस करना है चैलेंजेस को, फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप PROCESS को फॉलो करना है, क्या चीज़ें पहले करना है, क्या चीज़ें बाद में करना है, वो चीज़ को हमें माइंड में कैलकुलेट कर लेना है। देन उसके बाद चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा करना शुरुआत करना है। फर्स्ट काम रहेगा जो भी हमारा क्रिटिकल काम रहता है उस पर्टिकुलर काम को थोड़ा लास्ट में रखते हैं, जो जो हमारे लिए ईजी हो फास्ट फास्ट में कार करके पूरा डिजाइन को रेडी करना। देन उसके बाद धीरे धीरे हम काम को करते जाएंगे तो वो काम ऑटोमेटिकली ईजी होते जाएगा एंड देन कोई पोर्शन क्रिटिकल रहेगा ही नहीं। एंड इस तरीके से आपका पूरा ड्रेस का डिजाइन बन सकते हैं। तो पूरा ड्रेस का डिजाइनिंग में कलर कॉम्बिनेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, खास करके जब हम डिजाइन को फाइनलाइज करने जाते हैं तो उस टाइम हमें कलर को सेम सेम मैच करने के लिए hue saturation, selective colour, colour balance, curve, adjustment layer का बहुत सारा यूजेस करना पड़ता है ताकि उसका कुछ पोर्शन डार्क कर पाए, कलर को ह्यू सैचुरेशन से चेंज कर पाए। तो सारा चीज आपको डेफिनेटली पूरा क्लास करिकुलम आपको सिखाया जाते हैं, बट अभी लाइव क्लास में सारा चीज मैं नहीं बता पाऊंगा, बट अंडरस्टैंडिंग करने के लिए जो आपको बेसिक चीजें वो आपको मैंने बताया, सो दैट उसके अकॉर्डिंग आप क्लियर कर पाए एंड अपने इस पर्टिकुलर जो भी काम इस तरीके का आता है वो आप कर पाए। ओके, एंड देन पूरा ड्रेस का डिजाइन बनाया। अब उसके बाद ऑब्वियसली इस पर्टिकुलर पूरा डिजाइनिंग का आई थिंक सो छह मैचिंग हमने बनाया था, लाइक इसके बाद भी और पांच मैचिंग रेडी हुआ था, आ, नहीं सॉरी आठ मैचिंग बनाया गया था, उसमें से पांच मैचिंग प्रिंट हुआ था। तो इसका पूरा मैचिंग रेडी करने के बाद उसको हमने प्रिंट में दिया हुआ था। एंड इस तरीके से पूरा फ्रंट बनाया गया था, उसके बाद बैक बनाया गया था, फिर उसका दुपट्टा सेटिंग हुआ था। बट आपको मैंने जस्ट आपको एक डिजाइनिंग का जस्ट आपको एग्जांपल दिखाया गया इस किस तरीके से कोई भी एक ड्रेस का डिजाइन आप रेडी कर सकते हैं, चीजों को आप समझ सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आगे बढ़ सकते हैं। एंड यहाँ पे जो भी आपको मैंने बताया इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स हो तो प्लीज एक बार मुझे चैट सेक्शन में बताया, सो दैट उसके अकॉर्डिंग मैं आपको और हेल्प कर पाऊँ। एंड देन आपका दूसरा जो uh, हमारा डाउट क्लियरिंग में Telegram Group में डाउट्स है वो हम वहाँ पे टच करने की कोशिश करेंगे।
सो होप सो गाइस इस पूरा लाइव सेशन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। ये हमारा लाइव क्लासेस का पार्ट है जो कि हमारा कोर्स करिकुलम जो स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ते हैं उनको हम लाइव क्लासेस देते हैं, जिसमें उनको डिजाइनिंग के रिलेटेड बहुत सारा जो कोर्स करिकुलम में टॉपिक दिया गया वो तो सिखाए जाते हैं, साथ साथ में उनको कुछ और भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ें बताया जाए ताकि एज ए डिजाइनर वो अपने आप को ग्रो कर पाए। आप भी अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा कोर्स करिकुलम तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके हम एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो वेब वर्जन में जाके जैसे आप web.tanzitex.in में जाएंगे तो हमारा एक कोर्स करिकुलम का पेज खुलेगा, जिसमें आपको जो हमारा मेन कोर्सेस है 90 day challenge of digital mastery, जो कि हाइपर डिजाइनर के लिए ज़रूरतमंद होते हैं, जो बिगिनर्स के लिए अलग अलग और भी बहुत सारे कोर्सेज रखे हुए हमने, बट जो मोस्टली इंपॉर्टेंट एंड मोस्टली जो रिनाउंड एंड बोले जाए तो सबसे ज़्यादा डिमांडेड टॉपिक इसके अकॉर्डिंग दिया हुआ है, जिसमें A to Z like beginner से एकदम एडवांस लेवल का डिजाइनिंग टॉपिक यहाँ पे सिखाया जाते हैं। तो उस कोर्स में आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स में ज्वाइन करने के बाद ही आपको लाइव क्लासेस का एक्सेस मिल जाता है। जब भी आप कोर्स में ज्वाइन करेंगे, हमारा टेलीग्राम एक प्राइवेट Telegram Group है, उसमें आप जाके अपना एक्सेस ले सकते हैं, आप लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं एंड आपका कोई भी डाउट्स वहाँ से पूछ सकते हैं। एंड ऑल्सो इस पूरा कोर्स करिकुलम में ऑलमोस्ट 700 ट्यूटोरियल्स है, जो ट्यूटोरियल को आप कभी भी देख के कुछ भी सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप आगे बढ़ सकते हैं। Guys, all contents uh, are very very important for a, as a digital print designer. So if you join to uh, if you want to join our course curriculum, you can uh, do that. Just हमारा डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और जस्ट वेब वर्जन में जाके web.tanzitex.in में जाके कोर्स करिकुलम ज्वाइन कर सकते हैं, अपना लाइव क्लास का पार्ट बन सकते हैं। ओके, बट फॉर नाउ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा ताकि इस तरीके से कोई भी ट्यूटोरियल्स आए उसको आप देखिए, सीखिए, फ्री में ही आप अपने आप को ग्रो और करवा पाए। एंड ऑल्सो जैसा आपको मैंने बताया कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा ताकि आपका जो भी टॉपिक है, जो भी नया टॉपिक आप चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप बताइएगा, सो दैट मैं उसके अकॉर्डिंग कुछ ट्यूटोरियल्स बनाऊंगा एंड आप लोग में हेल्प करने की कोशिश करूंगा। सो मिलता है नेक्स्ट सेशन में, तब तक keep learning and be creative guys. Thanks for watching.